Hello everyone, welcome to viral education class 9 and 10 Hindi. तो इस वीडियो में class 10 hindi के lakhnavi andaaz चैप्टर को पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। lakhnavi andaaz कहानी के लेखक यशपाल हैं। lakhnavi andaaz कहानी की शुरुआत कुछ इस तरह से होती है। लेखक को अपने घर से थोड़ी दूर कहीं जाना था। लेखक ने भीड़ से बचने के लिए और एकांत में किसी नई कहानी के बारे में सोचने व ट्रेन की खिड़की से बाहर के प्राकृतिक दृश्य को देखने के लिए लोकल ट्रेन के सेकेंड क्लास का कुछ महंगा टिकट खरीद लिया था। जब वे स्टेशन पहुंचे तो गाड़ी छूटने वाली थी, इसलिए वह सेकेंड क्लास के एक छोटे डिब्बे को खाली समझकर उसमें चढ़ गए। लेकिन जिस डिब्बे को वे खाली समझकर चढ़े थे वहां पहले से ही एक लखनवी नवाब बहुत आराम से पलथी मारकर बैठे हुए थे और उनके सामने दो ताजे खीरे एक तौलिए के ऊपर रखे हुए थे। लेखक को देख नवाब साहब बिल्कुल ही खुश नहीं हुए, क्योंकि उनका एकांत भंग होता हुआ दिखाई दिया। उन्होंने लेखक से बात करने में भी कोई उत्साह या रुचि नहीं दिखाई। लेखक उनके सामने वाली सीट में बैठ गए। लेखक खाली बैठे थे और अपनी पुरानी आदतें के बारे में कल्पनाएं करने लगे। लेखक जब खाली बैठते थे तो उनको कल्पना करने की पुरानी आदतें थी, इसलिए वो उनके आने से नवाब साहब को होने वाली असुविधा का अनुमान लगने लगा। वो सोच रहे थे कि शायद नवाब साहब ने अकेले सुकून से यात्रा करने की इच्छा से सेकेंड क्लास का टिकट ले लिया होगा, लेकिन तब उनको यह देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है कि शहर का कोई सफेद दोष व्यक्ति उन्हें सेकेंड क्लास में सफर करते देखे। उन्होंने यह सोचकर महंगा टिकट खरीदा था ताकि उनका सफर में वक्त अच्छे से कट जाए। नवाब साहब गाड़ी की खिड़की से लगातार बाहर देख रहे थे और लेखक कनखियों से नवाब साहब की ओर देख रहे थे। अचानक नवाब साहब ने लेखक से खीरा खाने के लिए पूछा, लेकिन लेखक ने नवाब साहब को शुक्रिया कहते हुए मना कर दिया। उसके बाद नवाब साहब ने बहुत सारी तरीके से खीरे को धोया और उसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट दिया। फिर उसमें जीरा लगाया, नमक लगाया, मिर्च लगाया और उसे लगाकर उनको तौलियों में सजाया। इसके बाद नवाब साहब ने एक और बार लेखक से खीरे खाने के बारे में पूछा, लेकिन लेखक ने इस बार अपना आत्मसम्मान बनाए रखने के लिए इस बार पेट खराब होने का बहाना बनाकर खीरा खाने से मना कर दिया। लेखक के मना करने के बाद नवाब साहब ने नमक मिर्ची लगे उन खीरों के टुकड़ों को देखा, फिर खिड़की के बाहर देखकर एक गहरी सांस ली। उसके बाद नवाब साहब खीरे की एक टुकड़े को उठाकर ओठों तक ले गए। टुकड़े को सूंघा। स्वाद के आनंद में नवाब साहब की पलकें मूंद हो गई। मुंह में भर आए पानी का घूंट गले में उतर गया। उसके बाद नवाब साहब ने खीरे के टुकड़े को खिड़की से बाहर फेंक दिया। इसी प्रकार नवाब साहब खीरे के हर टुकड़े को ओठों के पास ले जाते, फिर उसको सूंघते और उसके बाद उसे खिड़की से बाहर फेंक देते। खीरे के सारे टुकड़ों को बाहर फेंकने के बाद उन्होंने आराम से तौलियों से हाथ और ओठ को पोंछा और फिर बड़े गर्व से लेखक की तरफ देखा, जैसे लेखक को कहना चाह रहे हो कि यही है खानदानी रईसों का तरीका।
नवाब साहब खीरे की तैयारी और इस्तेमाल से थक कर लेट गए। लेखक ने सोचा कि क्या सिर्फ खीरे को सुनकर ही पेट भरा जा सकता है। तभी नवाब साहब ने एक जोरदार डकार ली और बोले, खीरा लजीज होता है पर पेट पर बोझ डाल देता है। यह सुनकर लेखक के ज्ञान का आंख खुल गए। उन्होंने सोचा कि अब खीरे की सुगंध और स्वाद की कल्पना से ही पेट भर कर डकार आ सकती है। लेखक ने सोचा कि तो बिना किसी विचार, घटना, कथा वस्तु और पात्रों के बिना सिर्फ लेखक की इच्छा मात्र से नई कहानी भी तो लिखी जा सकती है। तो इसी के साथ lakhnavi andaaz चैप्टर समाप्त होता है। तो आप लोग को इसी तरह से एनिमेटेड वीडियो के माध्यम से सारे चैप्टर और सारे सब्जेक्ट को अच्छी तरह से पढ़ाए जा रहे हैं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उन लोग का भी हेल्प हो सके। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.